क्या कभी किसी ने सोचा था कि जो देश पूरी दुनिया पर आर्थिक प्रतिबंध लगाता है वही एक दिन आर्थिक संकट में फंस जाएगा? जी हाँ, अमेरिका के बैंकिंग सेक्टर में कोहराम मचा हुआ है। पहले बीते दस मार्च को सिलिकॉन वैली बैंक दिवालिया हुआ और फिर ठीक इसके दो दिन बाद ही सिग्नेचर बैंक पर भी ताला लटक गया और अब अमेरिका का तीसरा बैंक रिपब्लिक बैंक भी डूबने की कगार पर खड़ा है। महज एक सप्ताह के भीतर अमेरिका के तीन बड़े बैंकों की हालत पस्त होने के बाद ऐसा दावा किया जा रहा है कि अमेरिका में एक बार फिर दो हज़ार आठ जैसा आर्थिक संकट देखने को मिल सकता है। ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट की माने तो फर्स्ट रिपब्लिक बैंक के स्टॉक में पिछले एक महीने में सत्तर फीसदी तक की गिरावट देखी गई है। तेरह मार्च को फर्स्ट रिपब्लिक बैंक स्टॉक का भाव उन्नीस डॉलर प्रति शेयर के निचले स्तर तक पहुंच गया था। हालांकि सरकार के आश्वासन के बाद और क्षेत्रीय बैंकों द्वारा इससे निपटने के लिए उठाए गए कदमों के बाद चौदह मार्च को फर्स्ट रिपब्लिक बैंक के शेयरों में तेजी देखी गई है, लेकिन निवेशकों में इस बैंक को लेकर अभी भी चिंता बनी हुई है। दो फरवरी दो हज़ार तेईस को फर्स्ट रिपब्लिक बैंक के एक शेयर का मूल्य एक सौ सैंतालीस डॉलर था। बीते आठ मार्च को इस बैंक के एक शेयर का मूल्य एक सौ पंद्रह डॉलर था। केवल पांच दिन में ही बैंक की हवा निकल गई और ये सोमवार को सत्रह पॉइंट तिरपन डॉलर तक के निचले स्तर तक पहुंच गया था। हालांकि मंगलवार को फर्स्ट रिपब्लिक बैंक के शेयर उम्मीद से अधिक उठे और बाजार बंद होने तक ये लगभग चालीस रुपए प्रति शेयर तक पहुंच गया। इससे पहले सोमवार को फर्स्ट रिपब्लिक बैंक ने अपने बचाव में कहा कि उसके पास बैंक को चलाने के लिए पर्याप्त नकदी है। इसके अलावा बैंक ने नकदी के लिए फेड और जे पी मॉर्गन से हाथ मिलाया है। आपको बता दें कि रेटिंग एजेंसी मूडीज ने जिन छह अमेरिकी बैंकों को अंडर रिव्यू रखा है उसमें फर्स्ट रिपब्लिक बैंक का नाम भी शामिल है। इसके साथ ही क्रेडिट रेटिंग एजेंसी ने भी इनकी रेटिंग को डाउनग्रेड कर दिया है। लेकिन इससे पहले अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडेन ने डिपॉजिटर्स को भरोसा दिलाते हुए कहा था कि उनके पैसे सुरक्षित हैं। उन्होंने आगे कहा कि बैंकों के डूबने के लिए जो भी लोग जिम्मेदार हैं उनके खिलाफ कड़ा एक्शन लिया जाएगा।